और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना sabudana kheer जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है, झटपट बनने वाली रेसिपी। कभी कुछ मीठा खाने की इच्छा हुआ घर में इसको फटाफट बना के घर पर आप बच्चों के साथ बैठ के इसके स्वाद का आनंद ले सकते हैं। थोड़ी सामग्री द्वारा बन जाती। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए जो सामग्री है वह देख लेते हैं। ये देखिए, इस sabudana के द्वारा आज की हम खीर बनाएंगे। ग्राम में ही sabudana 50 ग्राम है। इसको अच्छी तरह से साफ़ करके 2 से 3 पानी से धुल के हमने तैयार कर लेना है। और ये देखिए, sabudana धुल के तैयार हो गया। 50 ग्राम sabudana था, इसके अंदर लगभग 100 से 150 एम एल हमने पानी डाल देना है और ढक के छोड़ देते हैं, जिससे यह sabudana फूल के तैयार हो जाए, पानी को सूख लेगा। और 4 घंटे के लिए इसको छोड़ देते हैं। देखिए, 4 घंटा हो गया, sabudana पूरी तरह से भीग के तैयार हो गया। पानी ठीक से डालेंगे तो sabudana अच्छी तरह से भीगा रहे। आपको दिखा देते किस तरह भीग के तैयार हुआ। जब इसको दबाने पे पूरा ऐसे हो जाता है तो इसके मतलब sabudana अच्छे से भीग गया है। और इसको गैस पे हमने रख दिया है। दूध लगभग 600 एम एल दूध है और इसी दूध के अंदर ये 50 ग्राम sabudana को हमने पूरा डाल देना है और चलाते हुए जब तक उबाल नहीं आ जाता तब तक इसको हमने पका लेना है। दूध के अंदर उबाल आ गया है और पूरे sabudana ऊपर की ओर आ गए हैं। ऐसे ही हमने अब इसको फ्लेम को लो कर देना है और करीब 5 से 6 मिनट तक इसको हमने चलाते हुए पकाना है। जब भी कभी आप sabudana kheer बनाइए तो हमेशा जिस भी बर्तन बनाइए उसका तला एकदम भारी से होना चाहिए और लो फ्लेम पे बनाना है, चलाते हुए इसको पकाना है। अगर आप छोड़ देंगे तो sabudana kheer नीचे से जल जाएगी। और ये देखिए, 5 से 6 मिनट में इस तरह ये पक के तैयार होगी। आपको दिखा देते हैं। अब इसके अंदर करीब 4 से 5 टेबल स्पून हमने चीनी डाल दी। जैसा आप मीठा पसंद करते हो उसी हिसाब से आप चीनी इसके अंदर मिला लीजिए। इसको 1 से 2 मिनट तक हमने और पका लेना है। 2 मिनट के अंदर देखिए चीनी इसके अंदर पूरी तरह से मेल्ट हो गई है। अब इसके अंदर करीब 3 से 4 इलायची को हमने दरदरा पीस के मिलाया है। दरदरा इलायची पाउडर का स्वाद बहुत अच्छा आता है, किसी भी मीठे में आप डाल दीजिए। और इस तरह इसको मिला लेना। गैस के फ्लेम को हमने बंद कर देना। ठंडी होने के बाद खीर थोड़ा सा और गाढ़ी हो जाती है क्योंकि ये sabudana की खीर है। अब इसको एक बर्तन के अंदर हम निकाल लेते हैं। उससे पहले इसके अंदर थोड़े से हमने ड्राई फ्रूट डाल देना है, जो हमने काजू है, बादाम है और थोड़े से किशमिश लिए हैं। एक एक टेबल स्पून कटे हुए लिए थे, इसको इसके अंदर डाल देते। आधा इसके अंदर हमने डाल देना है और थोड़े से गार्निशिंग के लिए रोक लेना है। और इस तरह इसके अंदर हमने ड्राई फ्रूट मिला दिया। एक बर्तन के अंदर पूरी खीर को निकाल लेते हैं। आप अपने घर परिवार, बच्चों तथा अपनों के लिए कोई भी चीज़ प्यार से बनाते हो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। और थोड़ी सी जो हमने ड्राई फ्रूट बचा के रखे उसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी दोस्तों, रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना और मुझे कमेंट करके बताना कि इस तरह आपने खीर बनाई तो कैसी बनाई। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala। बाय दोस्तों एंड टेक केयर।